हेलो दोस्तों, क्या आप भी Google Drive पर Photo upload करके सेव करना चाहते हैं? तो आइए इस video में Google Drive में अपना Photo, Video या कुछ भी कैसे सेव करें इसके बारे में जानते हैं। अधिकतर लोगों द्वारा अपनी फाइल्स या Photo को सुरक्षित रखने के लिए Google Drive का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए जान लेते हैं मोबाइल से Google Drive में Photo upload कैसे करते हैं। आपके मोबाइल में Google Drive application पहले से ही मौजूद होगा। अगर नहीं है तो इसे आप google प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। Google Drive app को मोबाइल में इंस्टॉल करने के बाद सबसे पहले अपने मोबाइल में Google Drive app open करें। अब राइट साइड में ऊपर प्रोफाइल आइकॉन पर क्लिक करके जिस भी google अकाउंट पर Photo सेव करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट कर लें। अब आपको Google Drive के होम पेज पर प्लस आइकॉन देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहां पर अलग-अलग ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से आपको अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे आपके मोबाइल में फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। अब आपको जिस भी Photo, Video या डॉक्यूमेंट्स को Google Drive पर अपलोड करना है उसे लॉन्ग प्रेस करके सिलेक्ट कर ले। ऊपर दाईं तरफ तीन डॉट्स के पास सिलेक्ट या अपेन के ऑप्शन पर क्लिक करें। अब आपकी सभी selected files, photo, video Google Drive पर अपलोड हो जाएगी, जिसे आप नीचे फाइल्स के ऑप्शन में जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, जानकारी पसंद आई तो दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।